हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे कक्षा आठ की worksheet नंबर तेरह, जो कि एक सितंबर 2021 की worksheet है और आज का विषय है Hindi. तो चलिए शुरू करते हैं। प्यारे बच्चों, आज इस कार्यपत्रक में हम आपकी पाठ्यपुस्तक वसंत से पाठ बस की यात्रा का प्रथम भाग पढ़ेंगे, जो हरिशंकर परसाई जी की व्यंग रचना है। व्यंग एक ऐसी विधा होती है जिसमें लेखक अपनी बात इस तरह कहता है कि वह बात कह भी दी जाए और बुरा भी ना लगे। जैसे आप किसी की बुराई करना चाहते हैं पर आप चाहते हैं कि उसे बुरा ना लगे, तो आप उस बात को मजाक मजाक में कहेंगे तो सामने वाले को शायद बुरा ना लगे। तो इस जो कला है कि किसी की की बुराई भी कर देना पर मजाकिया लहजे में करना, उसको ही हम कहते हैं व्यंग। व्यंग्य मजाकिया लहजे में कही बात होती है। इस पाठ में व्यंग का प्रयोग सार्वजनिक परिवहन व्यवस्था यानी जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम होता है उसकी स्थिति को उजागर करने के लिए किया गया है। व्यंग्य को यदि एक बार में पूरा पढ़ लिया जाए तो यह और मज़ेदार लगता है। अगर आप चाहें कि आप इस पूरे पाठ को एक बार में एंजॉय करना चाहते हैं, क्योंकि वैसे भी ये जो पूरा पाठ है वो व्यंग से भरा हुआ है, मतलब काफ़ी ज़्यादा इंटरटेनिंग तो है ही, तो आप पूरा पाठ एक बार में पढ़ सकते हैं। पर यहाँ पे हम इसका एक छोटा सा भाग पढ़ेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। हम पांच मित्रों ने तय किया कि शाम चार बजे की बस से चलें। तो ये पांच मित्र हैं जिन्हें कहीं जाना है और ये शाम पाँच बजे की बस से जाना चाहते हैं। पन्ना से इसी कंपनी की बस सतना के लिए घंटे भर बाद मिलती है, जो जबलपुर की ट्रेन मिला देती है। तो ये क्या चाह रहे हैं कि पहले थोड़ा जो सफ़र है वो बस से तय कर लें, फिर इन्हें ट्रेन मिल जाएगी और ट्रेन से फिर आगे की यात्रा कर लेंगे। ये सुबह घर पहुंच जा आ, सुबह घर पहुंच जाएंगे। हम में से दो को सुबह काम पर हाजिर होना था, इसलिए वापसी का यही रास्ता अपनाना ज़रूरी था। अब सुबह सुबह इनमें से दो को ऑफिस जाना था, तो इसलिए ये चाहते थे कि जो फ़िलहाल अभी मिल रहा है जाने के लिए, बस है, ट्रेन है, जैसे भी, तो उसी से अपना सफ़र पूरा तय कर लिया जाए। लोगों ने सलाह दी कि समझदार आदमी इस शाम वाली बस से सफ़र नहीं करते हैं। तो लोगों ने कहा कि अभी आप जिस सफ़र जिस बस में सफ़र करने की बात कर रहे हैं, कोई भी समझदार आदमी उस बस में सफ़र नहीं करना चाहेगा। क्यों? आगे देखते हैं। तो किसी ने पूछा इन पांचों मित्रों में से कि क्या रास्ते में डाकू मिलते हैं? तो किसी ने आंसर किया कि नहीं, बस डाकिन है। बस को देखा तो श्रद्धा उमड़ पड़ी। खूब वयोवृद्ध थी, सदियों के अनुभव के निशान लिए हुए थी। तो इनमें से पांचों मित्रों में से एक ने देखा कि ये बस आ गई और बस की जो अवस्था थी वो बहुत ही बेकार थी, मतलब ये बस बहुत पुरानी हो चुकी थी, इतना चल चुकी थी कि शायद अब ये पता नहीं कब दम तोड़ दे, कोई भरोसा नहीं था।
लोग इसलिए इसे सफ़र नहीं करना चाहते कि वृद्धावस्था में इसे कष्ट होगा। तो लोग इसलिए इसमें देखो इसमें ये कहा गया है कि लोग बस में इसलिए यात्रा नहीं करना चाहते क्योंकि इस बस में अगर यात्रा करते हैं तो बस को ही तकलीफ़ होगी। पर एक्चुअल में हम ये क्या कहना चाह रहे हैं कि इस बस में कोई अगर यात्रा करना चाहता है तो दो घंटे का सफ़र वो चार से छः घंटे में पूरा करेगा। तो इससे बेहतर है कि इस बस में ही सफ़र ना किया जाए। यह बस पूजा के योग्य थी, मतलब ये इतनी ज़्यादा पुरानी हो चुकी थी कि अब इसको हट साइड में रख के बस इसको पूजा किया जा सकता था, इसमें सफ़र नहीं किया जा सकता था। उस पर सवार कैसे हुआ जा सकता है? तो ऐसी जब बस है, ऐसी उसकी अवस्था है, तो इस पर सवार होकर यात्रा ही कोई कैसे कर सकता है? तो अब देखिए कुछ शब्द देखते हैं। हाजिर मतलब मौजूद होना या उपस्थित होना। डाकिन यानी डाकू का स्त्रीलिंग रूप है ये। वयोवृद्ध का मतलब है बड़ी आयु वाला या कोई भी ऐसा सामान, कोई ऐसा व्यक्ति जिसकी आयु काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है। वृद्धावस्था मतलब बुढ़ापा। अब आइए हम कुछ प्रश्नों के उत्तर लिखते हैं। पहला प्रश्न है कि लेखक ने बस से यात्रा करने का निर्णय क्यों लिया, पढ़कर बताइए। तो चलिए देखते हैं इसका आंसर हम क्या लिखेंगे। तो पहले प्रश्न का आप आंसर लिख देंगे, लेखक ने bus की यात्रा करने का निर्णय इसलिए लिया क्योंकि उन्हें सुबह जल्दी काम पर उपस्थित होना था। ठीक है, अब हम देखते हैं दूसरा प्रश्न। देखिए दूसरा प्रश्न है कि लोगों ने यात्रा के संबंध में लेखक को क्या सलाह दी और क्यों। तो देखो आप इसका आंसर लिखेंगे कि लोगों ने सलाह दी कि समझदार आदमी इस शाम वाली बस से सफ़र नहीं करते हैं। ठीक है, और इन्होंने ऐसा क्यों कहा होगा? क्योंकि ये बस बहुत ज़्यादा वृद्ध हो चुकी थी, मतलब बहुत ज़्यादा बूढ़ी हो चुकी थी, और इससे सफ़र करने का मतलब है कि अपने सफ़र के समय को बहुत ज़्यादा बढ़ा देना। ठीक है, अब हम देखते हैं तीसरा प्रश्न। तीसरे प्रश्न में कहा है कि बस को देखकर लेखक ने बस के बारे में व्यंग में क्या-क्या कहा, अपने शब्दों में लिखिए। तो चलिए देखते हैं कि लेखक ने क्या-क्या कहा। तो तीसरे प्रश्न के आंसर में आप लिखेंगे कि लेखक ने बस को वयोवृद्ध तथा वृद्धावस्था वाला कहा, साथ ही ये भी कहा कि इस बस की पूजा करनी चाहिए। ठीक है, तो ये सारे शब्द लेखक ने कहे थे। अब हम देखते हैं चौथा प्रश्न। तो चौथे प्रश्न में हमसे पूछा है कि गद्यांश के इस भाग से आगे की घटना अपनी कल्पना से लिखिए, यानी इस कहानी में आगे क्या होना है हमें कल्पना करना है, सोचना है और फिर लिखना है। तो चलिए देखते हैं कि क्या हुआ होगा। देखो ये जो बस है वो ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा पुरानी हो चुकी थी और बहुत उसकी रफ्तार भी बहुत कम थी, तो इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि लेखक का सफ़र काफ़ी कठिन रहा होगा। और साथ ही साथ लेखक समय पर, ये यहाँ पे आप लिखेंगे और ठीक है, तो और लेखक समय पर घर तथा काम पर नहीं पहुंच पाया होगा क्योंकि बस इतनी धीरे चल रही होगी कि वो समय पर घर नहीं पहुंच पाया होगा। तो ये मुझे लगता है, अगर आपको कुछ और लगता है तो आप वो भी यहाँ पे लिख सकते हैं। ठीक है, अब हम देखते हैं पांचवा प्रश्न। अब देखिए पांचवें प्रश्न में गतिविधि दे रखी है कि आपके घर की कोई पुरानी वस्तु जैसे कि पंखा, कूलर, मेज, कुर्सी आदि से मजाकिया लहजे में होने वाली बातचीत को लिखिए। तो ऐसा हो सकता है कि आपने इनमें से किसी भी चीज़ से या कोई भी ऐसी चीज़ जो हमसे बात नहीं कर सकती है पर हमने कभी करी होगी बात, तो ऐसा कोई भी एक्सपीरियंस आपके साथ हुआ है तो आप उस एक्सपीरियंस को यहाँ पे शेयर करेंगे, मतलब उसको अपने शब्दों में लिख कर अपने टीचर्स के साथ शेयर कर देंगे। ठीक है, तो ये थी आज की हमारी Hindi की worksheet. आई होप ये worksheet आपको बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी है एंड ये वीडियो भी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और उस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.